तेजस्वी आदव दिल्ली में जाकर सोनिया गांधी से मुलकात करते हैं और उसके बाद एक खबर निकल कर आती है कि तेजस्वी आदव ने सोनिया गांधी को कहा है कि कॉंग्रेस को हम लोग बिहार में तीन मंत्री पद ओफर कर रहे हैं। उसके बाद सूत्रों से मालुम चलता है कि सोनिया गांधी और तेजस्वी आदव की बातचीत होती है और थोड़ी बहुत सहमती बन जाती है लेकिन पेच यहां फस जाता है आकर कि सोनिया गांधी आज यानि की शनिवार को एक बैठक करने वाली हैं। चार मंत्री पद दिया जाएगा उसके बाद तिरस्वी आदव दिल्ली जाते हैं दिल्ली जाते हैं तो सुनिया गांधी से मुलकात होती है और सुनिया गांधी से जब मुलकात होती है तो सुनने में यह आ रहा है कि तिरस्वी आदव ने तीन मंत्री पद का उफर दिया औ और प्रदेश असर के नेताओं के साथ और बातचीत करके ये इस बात का मसला का हल निकाला जाएगा कि क्या उनको सामिल होना है बिहार के महागडबंदन के सरकार में तीन मंत्रीपद के साथ कॉंग्रेस के जो प्रभारी हैं बिहार के भक्चरंदास उन्होंने सुनिया कॉंग्रेस को दिया जाएगा अब कॉंग्रेस वाले हो सकता है कि इस बात को स्विकार ना करें कि 19 विधायक के साथ हमको तीन मंत्रीपद दिया जाएगा हाला कि अब तक इस बात का फैसला नहीं हो पाया है कि कॉंग्रेस वाले तीन मंत्रीपद पर मानेंगे या नहीं मान है कि हम लोग मंत्री पद नहीं लेंगे हम लोग सरकार को बाहर से समर्थन करेंगे आप इस बात को समझेए जब महागडबंदन की तहट सरकार बनाई गई दो दिन तिन दिन पहले तब नितीश कुमार और त्रियस्पी आदव ने कहा था कि हमारे पास 164 विधायगों का समर् हो रही है आपको हमने एक बताय था खगड़िया के विधायक चत्रपति यादव के बारे में भाई साहब ने आला कमान को एक पत्र लिखा और कहा कि अगर आपको बिहार में जातिय समिकरन को साधना है तो आपको हमको मंत्री बना दना चाहिए चत्रपति जी ने अपना दल इमार जी उन्होंने को आला कमान को कहा है कि मंत्री हमको बनाईए और उसके बाद खबर आई है कि तिरस्वी यादव ने ये कह दिया कि कॉंग्रेस को तीन मंत्री पद मिलेगा अब आज सुनिया गांधी बैठक करेंगे निताओं के साथ और उसके बाद ये फैसला लिया चाहेगा कि कॉंग्रेस मंत्री पद लेगी या नहीं क्या कॉंग्रेस वाले तिरस्वी यादव नितीश कुमार से इस बात का निगोशियेशन करेंगे कि हमको तीन नहीं चार पद चाहिए चार नहीं पांच पद चाहिए और क्या निगोशियेशन में तिरस्वी यादव नितीश कुमार इस बात को स्वीकार कर लेंगे, ये भी देखने वाली बात है, मिला जो लाकर देखिए, महागट बंदन की सरकार तो बन गई है, लेकिन थोड़ी बहुत दिक्कतों का सामना तेरस्वी यादा और नितीश कुमार को करना पड़ रहा है, क्योंकि मंत्री पद क से ज़्यादा के लिए निगोशियेशन करते हैं कि नहीं, या फिर कॉंग्रेस वाले ये कहते हैं कि देखिए बाई साब, हम आपको बाहर से समर्थन देंगे, लेकिन मंत्री पद नहीं लेंगे, मतलब ये कि अगर कॉंग्रेस वाले अगर बाहर हो जाते हैं, तो कहीं न कह यह कहा जा सकता है कि महा गठबंदन भी धीरे धीरे ही सही कमजोर होने लगी है क्योंकि जब यह कहा गया कि 164 विधायक हमको समर्थन दे रहे हैं तब तो मंत्रीपद वाली बात कोई नहीं थी और आज सिर्फ मंत्रीपद के लिए अगर महा गठबंदन कमजोर पड़ जाए तो आप यह समझ सकते हैं कि जो विपक्ष को एक जूट करने की बाद नितीश कुमरा तरस्वी अदब पुरे देश भर के लिए कह रहे हैं वो बिलकुल खोक्रा साबित हो जाएगा वहराल मीटिंग के बाद सब कुछ क्लियर हो जाएगा कि क्या होने वाला है और क्या नही आप हम से जुड़े रहे हम आपको पलपल की अपडेट बाद रहेंगे बहुत बहुत धन्यवाद